मैं इसलामुदिन खान और आप देख रहे हैं प्रहाटेंस आप सभी को मालूम है कि मुम्रा में CAA NRC NPR का विरोध हो रहा था मगर 63 दिन कुरोना वाइरिस की वजह से इस विरोध परदर्शन को अस्थागित कर दिया गया था जिस वक्त विरोध परदर्शन अस्थागित किया गया था उस वक्त कहा जा रहा था कि विरोध करने के लिए जो शामियाना लगाया गया है वो ऐसे ही रहेगा मगर कल से ही अब ये शामियाना भी निकाला जा रहा है आपको बता दे कि प्रदर्शन अस्थगित करने के वक्त करीब 18 महिलाएं अपनी चपल वही छोड़ दी थी कि विरोध दुबारा क्रोना वाइरस का खत्रा खत्म होने के बाद शुरू करेंगी और मीडिया को भी जानकारी दी गई थी कि पुलिस ने सिर्फ अस्थगित करने को कहा है और ये शामियाना ऐसे ही रहेगा हलाकि पुर्दसन अस्थगित होने के बाद लॉक डाउन होने की वज़े से करीब 4-500 लोगों के लिए यहां खाना बना कर जरूरत मंदों तक पहुंचाया जा रहा था मगर कल से ही मुम्रा शाहिन बाग का शामियाना भी खोल कर हटा दिया गया है महिलाए जो चपल यहां छोड़ कर गई थी वो भी हटा दिया गया है आपको बता दे कि CAA का विरोध कर रही महिलाओ ने भी कुछ दिन पहले प्रेस कॉन्फरेंस कर जानकारी दी थी कि क्रोणा का खत्रा टल जाने के बाद दुबारा CAA का विरोध शुरू करेंगी मगर शामियाना खुलने के बाद कई लोग अब असमंजस्ट में हैं कि आखिर अब विरोध दुबारा होगा या नहीं मगर जब हमने यहां मुम्रा के शाहिन बाग के वोलिंटियर से जानकारी ली तो बताया गया कि शामियाना हटाया जा रहा है और जो खाना बनता था लोगों को बाटने के लिए वो अब दूसरे जगहां पर बनाया जाएगा क्योंकि कुरोना वाइरस का खत्रा बढ़ता ही जा रहा है एहतियात के तौर पर यहां रोड के किनारे से हटाया जा रहा है हाला तिस्थिर होने के बाद दुबारा CWA NRC NPR का विरोध परदर्शन मुम्रा के श्चाहिन बाग में एक बार फिर दुबारा शुरू होगा तो तमाम खबरों को जाने के लिए देखते रहे हैं प्रहाट नहीं ताजा तकिन खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और विल आइकॉन दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें